jharkhand मुक्ति मोर्चा के नेता hemant soren को ED ने जमीन घोटाला मामले में गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तारी से पहले सोरेन ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट भी साझा कर लिखा है, मैं हार नहीं मानूंगा और समझौता नहीं करूंगा। hemant soren के इस पोस्ट पर केंद्रीय मंत्री Kiren Rijiju ने पलटवार किया है। उन्होंने hemant soren को बिगड़ा हुआ बेटा बताया है और लिखा है कि आदिवासी होने के नाते उन्हें जनता का पैसा लूटने का कोई भी अधिकार नहीं है। सोशल मीडिया पर एक पोस्ट में Kiren Rijiju ने लिखा है, मैं भी एक आदिवासी हूं और कहीं ज्यादा पिछड़े आदिवासी इलाके से आता हूं। मुझे आपके बयान पर हंसी आती है। अगर shibu soren जी ये बात करते तो मैं इसे मान लेता, लेकिन ये बात आप पर नहीं जचती। खैर, आदिवासी होने से जनता का पैसा लूटने का लाइसेंस नहीं मिल जाता। इससे पहले hemant soren ने सोशल मीडिया पर लिखा था कि ये एक अंतराल है, जीवन एक संघर्ष है, मैं हर पल लड़ूंगा और लड़ता रहूंगा, लेकिन चाहे हार मिले या जीत, मैं समझौता नहीं करूंगा और हार स्वीकार नहीं करूंगा। आपको बता दें कि जमीन घोटाला मामले में प्रवर्तन निदेशालय की टीम बुधवार सुबह करीब साढ़े दस बजे hemant soren के आधिकारिक आवास पहुंची थी। ED ने कई घंटे hemant soren से पूछताछ की। कई घंटों की पूछताछ के बाद बुधवार रात को hemant soren को गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तारी से पहले बुधवार रात में hemant soren ने राजभवन जाकर राज्यपाल को अपना इस्तीफा सौंपा था। वहीं jharkhand मुक्ति मोर्चा ने champai soren को विधायक दल का नेता चुन लिया है और champai soren ने बुधवार रात को ही सरकार बनाने का दावा पेश कर दिया था। हालांकि अभी तक राज्यपाल ने उन्हें सरकार बनाने का न्योता नहीं दिया है। बता दें कि सोरेन की गिरफ्तारी से नाराज आदिवासी संगठनों ने गुरुवार को jharkhand बंद का ऐलान किया है। इसी बीच केंद्रीय मंत्री Kiren Rijiju ने प्रवर्तन निदेशालय द्वारा बीते बुधवार को जमीन घोटाले में गिरफ्तार किए गए jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren को बिगड़ैल बच्चा बता दिया है। मंत्री रिजिजू ने जांच एजेंसी के शिकंजे में फंसने के बाद सूबे को सत्ता गंवाने वाले hemant soren पर तीखा हमला किया है और कहा है कि उन्हें जनता का पैसा लूटने का कोई भी अधिकार नहीं है। दरअसल नेता ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर किए गए एक पोस्ट में hemant soren को निशाना बनाते हुए कहा, मैं एक पिछड़े इलाके का आदिवासी हूँ। आपकी ये टिप्पणी मुझे हास्यास्पद लगती है। अगर shibu soren जी ये डायलॉग कहते तो मैं मान सकता हूँ, लेकिन एक बिगड़ैल बच्चे को ये डायलॉग शोभा नहीं देता। वैसे भी आदिवासियों के पास इसका लाइसेंस नहीं है कि वो जनता का पैसा लूटें। आपको बताते चलें कि बीते बुधवार को jharkhand की सियासत में भारी उथल-पुथल देखी गई, जब प्रवर्तन निदेशालय ने जमीन घोटाले में लंबी पूछताछ के बाद hemant soren को गिरफ्तार करने का फैसला किया। उसके बाद hemant soren ED अधिकारियों के साथ राजभवन गए, जहां उन्होंने राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन को मुख्यमंत्री पद से अपना इस्तीफा सौंप दिया। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।